सुप्रभाद बहनों कलास सष्ठ आपको मैंने कल हिंदी विशाई में पाठ दो बच्पन के कठिन सब्द और उसके अर्थ लिखाए थे आशा है कि आप लोगोंने सुन्दर लेख में उस काम को फियर कौपी में किया होगा और आज आप उसी सब्द अर्थ के नीचे उस पाठ के प्रस्णोंतर लिखंगी जिसका पहला प्रस्न है लेखि का बच्पन में इत्वार की सुभः क्या काम करती थी अपने जूतों में स्वयम पॉलिष करती थी इसका दूसरा question है तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है इस बात के लिए लेखिका क्या-क्या उदाहरन देती है प्रस्ण उतार के उस नीचे से उत्ता लिखेंगी लेखिका के अनुशार आज और कल के समय में लेखिका के अनुशार आज और कल के समय में जो दूरी है वो इस प्रकार है उस समय मनोरंजन का साधन ग्रामों फौन था परन्तु आज उसका स्थान रेडियो और टेलिविजन ने ले लिया है पोन विराम पहले बच्चे कुलफी खाना पसंद किया करते थे परन्तु आज उसकी जगह आईस क्रीम ने ले ली है उस समय खाने में केवल कचोड़ी समोशे होते थे आज उसकी जगह पेटीज ने ले ली है आज उसकी जगह पेटीज ने ले ली है सहतूत फालसे और खसखस के सर्बत का स्थान आज कल पेपसी और कोकाकोला ने ले लिया है यही वो दूरी है जो लेखिका ने बताई है अगला क्वेचन है पार्ट से पता करके लिखो कि लेखिका को चस्मा क्यों लगाना पड़ा चस्मा लगाने पर उसके चचरे भाई उसे क्या कहकर चिड़ाते थे इसका अंसर है लेखिका को चस्मा लगाने की आदत नहीं थी पहली बार चस्मा पहनने के कारण वो कुछ अजीब सी लग रही थी इसलिए चस्मा लगाने पर उसके चचरे भाई उन्हें छेड़ते थे अगला प्रस्ण है लेखिका अपने बच्पन में कौन-कौन सी चीज़ें मजा ले लेकर खाती थी लेखिका अपने बच्पन में कौन-कौन सी चीज़ें मजा लेकर खाती थी उसमें से प्रमुख फलों के नाम लिखो इसका उत्तर है लेखिका बच्पन में हमेशा रात के खाने के बाद अपने बिश्तर में लेखिका बच्पन में हमेशा रात के खाने के बाद अपने बिश्तर में आराम वा मजे से लेटे हुए चौकलेट खाती थी पून-विराम चौकलेट के अलावा लेखिका चौकलेट के अलावा लेखिका को काफल, रस्बरी, खस्मल और चैस्टनेट बहुत पसंद थे वे चने भी खाती थी आज़का काम इतना ही है से इस कल को कराएंगे, इस काम को आप सुन दल एक में करेंगे